Hi friends, welcome to my channel VVP education. Friends, previous video में हमने देखा था कोई भी टू Digit number है उसका square कैसे निकालना है। अब आज का जो हमारा वीडियो है उनमें हम देखेंगे कि किसी भी नंबर का, चाहे वो थ्री Digit हो या फोर Digit number हो, उनका square हम कैसे निकालेंगे। अब फ्रेंड आप सोच रहे होंगे कि हर बार एक अलग ट्रिक हम सीखेंगे, तो नहीं फ्रेंड, टू Digit की ट्रिक अगर आपकी क्लियर है तो थ्री एंड फोर Digit एकदम आसान है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो VVP Education को सब्सक्राइब जरूर कीजिए एंड उसके पास वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। तो फ्रेंड्स चलो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड आई होप कि आपने जो टू Digit की ट्रिक है वो अच्छे से क्लियर की होगी, एकदम से प्रैक्टिस की होगी ताकि आपको टू Digit के कोई भी नंबर है उनका square निकालना एकदम से आ जाए। अब फ्रेंड थ्री Digit number हो या फोर Digit number हो, उनमें हम ये ट्रिक वापस कैसे इस्तेमाल करेंगे वो अब हम देखते हैं। सो फ्रेंड सबसे पहले मैं लेती हूँ number one two six, clear. उनका मुझे क्या करना है, square निकालना है। ट्रिक हमारी वही की वही रखनी है, लेकिन इसको यहाँ पे यूज़ कैसे करना है मेन थिंग वही है, तो आप ध्यान से देखिएगा। सो फ्रेंड यहाँ पे देखो नंबर है 126, उसका मुझे square निकालना है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले तो क्या करेंगे, 126 क्लियर, उनके टू पार्टीशन करेंगे। कैसे, तो वो देखो यहाँ पे मैंने क्या किया है, फर्स्ट नंबर लिया है 12 एंड सेकंड नंबर मैंने लिया है 6। जैसे टू Digit में फर्स्ट एंड सेकंड नंबर को हम सेपरेट कर रहे थे, वैसे ही यहाँ पे हमें क्या करना है, दो नंबर में इसको सेपरेट करना है। सो फर्स्ट नंबर हमारा 12 हो गया एंड सेकंड नंबर हमारा 6 हो गया। अब ट्रिक हमें वही फॉलो करनी है। सो, सबसे पहले हम करेंगे 12 का square. सो 12 का square हमारा होगा 144। हमने यहाँ पे क्या किया है, 12 का square फाइंड किया है। उनके बाद 6 का square होगा हमारा 36, क्लियर। अब हमें क्या करना है, ये तीनों नंबर है यानी कि 12, 6 एंड 2, क्लियर। 12, 6 एंड 2 उसका मुझे मल्टीप्लाई करना है। सो सिक्स टू जा ट्वेल्व, वापस 12 मल्टीप्लाई 12 कितना होगा 144, क्लियर। अब 144 को हम कैसे रखेंगे, तो देखो यहाँ पे लास्ट Digit छोड़ देना है, उनके बाद से हमें ये 144 अरेंज करना है। सो, अब इनको हम ऐड करेंगे तो आंसर मिलेगा 6, यहाँ पे कुछ नहीं है तो 6 ही रहेगा। Four plus three seven, four plus four eight, four plus one five and यहाँ पे 1 के नीचे कोई नहीं है तो 1, एंड यही हो गया आपका 126 का square.
क्लियर फ्रेंड, एकदम इजी है, सिंपल आपको ट्रिक टू Digit की है वो ही अप्लाई करनी है। जस्ट ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पे आपको थ्री Digit number है उनको टू नंबर में आपको डिवाइड करना है। ओके, सो यहाँ पे ट्वेल्व एंड सिक्स मैंने टू नंबर्स लिए, उनमें डिवाइड किया, उनके बाद ट्वेल्व का square, सिक्स का square मैंने फाइंड किया, ये तीनों को मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई किया। अब जो मल्टीप्लिकेशन का आंसर है उसको यहाँ पे प्लेस करना है। एंड कैसे, तो यहाँ पे देखो लास्ट Digit आपको क्या करना है, छोड़ देना है एंड उनके बाद से आपको क्या करना है, ये नंबर प्लेस करके उनका एडिशन करना है। चलो एक और एग्जाम्पल भी हम देख लेते हैं। अब फ्रेंड यहाँ पे मैंने नंबर लिया है eight one two, eight hundred twelve, उनका square मुझे निकालना है। अब फ्रेंड आप सोच रहे होंगे कि क्या मैं ऐसे ही उसका पार्टीशन करूँगी। देखो फर्स्ट नंबर मैंने बनाया एटी वन एंड सेकंड मुझे यहाँ पे मिला टू। अब फ्रेंड एटी वन का square, अब आपको 81 का square डायरेक्टली आता है तो ठीक है, वरना जो हमारी टू Digit की ट्रिक है उनसे आप फाइंड कर सकते हो। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है उसकी लिंक मैंने आई बटन पे दी गई है। क्लियर, जस्ट वॉच इट, क्योंकि उन्हीं का यूज़ हम यहाँ पे करने वाले हैं। बट फ्रेंड यहाँ पे देखो, सपोज आपको ये यूज़ नहीं करना है, यानी कि 81 है उसका square मुझे यूज़ नहीं करना है, तो हम कैसे करेंगे, तो देखो मैं यहाँ पे पार्टीशन कैसे कर रही हूँ, एट एंड ट्वेल्व। अब एट एंड ट्वेल्व का square तो इजी है, क्लियर। एट फर्स्ट नंबर आपका बना, सेकंड नंबर बना यहाँ पे ट्वेल्व, तो उसका तो square आपको आता ही होगा। सो यहाँ पे हम कैसे करेंगे, तो देखो एट है उसका फोर, उसका square कितना होगा, एट एट जा सिक्सटी फोर, क्लियर। एंड ट्वेल्व है तो ट्वेल्व का square कितना होगा, वन फोर्टी फोर। अब आपको यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, देखो फ्रेंड जैसे आगे में क्या था कि लास्ट में वन Digit था, यहाँ पे सपोज लास्ट में वन Digit था, सपोज यहाँ पे थ्री है, उसका square मैंने लिया नाइन, तो हम क्या लिख रहे थे, जीरो नाइन, क्लियर, यानी कि टू Digit number हम यहाँ पे लिख रहे थे। अब यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है कि टू Digit number है एंड उसका जो आप square निकाल रहे हैं वो थ्री Digit number है, तो आपको उसको फोर Digit number बनाना है। ये फर्स्ट कंडीशन याद रखनी है। सेकंड वन क्या है वो मैं आपको बाद में बता रही हूँ। अब यहाँ पे हमने कितना कर लिया है, तो एट एंड ट्वेल्व दोनों का square निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, एट मल्टीप्लाई ट्वेल्व मल्टीप्लाई टू, यानी कि ये तीनों का हम क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन। सो ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई एट करेंगे, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट टू ज़ा sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. So one ninety two हमें आंसर मिला। अब फ्रेंड खास ध्यान रखना, ये 192 है उसको हम कैसे रखेंगे, तो देखो यहाँ पे हम हमने क्या लिया है, लास्ट में टू Digit number लिया है, तो यहाँ पे लास्ट टू Digit छोड़ के 192 आपको प्लेस करना है। क्लियर। हम अगर वन Digit number ले रहे हैं तो लास्ट में वन Digit छोड़ रहे थे, यहाँ पे टू Digit number लिया है तो टू Digit को छोड़ के आपको ये नंबर प्लेस करना है। अब यहाँ पे टू Digit फोर्टी फोर मैंने छोड़ लिए हैं, तो ये टू कहाँ पे आएगा, वन के नीचे।
नाइन कहाँ पे आएगा? ज़ीरो के नीचे एंड ये वन आपका कहाँ पे आएगा? फोर के नीचे। क्लियर? अब इसका हमें क्या करना है? Addition. So four four as it is रहेंगे, टू प्लस वन होगा three, nine plus zero nine, four plus one five and six. ये हो गया आपका एट वन टू का square. क्लियर फ्रेंड? एकदम सिंपल है, आपको जस्ट क्या करना है, उसका पार्टीशन इस तरह करना है कि आप, आपका जो नंबर मिले वापस उनका square आपको आता हो। अगर नहीं आता है तो आप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे देखो एट एंड ट्वेल्व इस तरह मैं पार्टीशन करूँगी तो ट्वेल्व एंड एट का square मुझे डायरेक्टली आता है, तो मैं क्या करूँगी, डायरेक्टली आंसर फाइंड कर पाऊँगी। अगर नहीं है तो इज इट ओके, आप एटी वन का square पहले फाइंड करो एंड वही मेथड यहाँ पे अप्लाई करो। क्लियर? बट फ्रेंड आपको खास ध्यान क्या रखना है कि अगर आप लास्ट टू Digit ले रहे हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फोर Digit number बनाना है। एंड सेकंड थिंग क्या कि आप जब यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो एंड उसका जो आपको आंसर मिल रहा है वो कहाँ पे रिप्लेस करोगे, तो जो लास्ट टू Digit है वो छोड़ के फिर आपको नंबर प्लेस करना है। अब सपोज फोर Digit number है तो हम ये ट्रिक कैसे अप्लाई करते हैं, चलो वो भी देख ही लेते हैं। अब फ्रेंड यहाँ पे देखो मेरे पास नंबर है फोर Digit number, क्लियर। अब ट्रिक हमें क्या करनी है, वही की वही अप्लाई करनी है, बट कैसे, तो देखो यहाँ पे 41 एंड 22 ऐसे मैं उनका पार्टीशन करूँगी, यानी कि यहाँ पे मेरा फर्स्ट नंबर बनेगा 41 एंड सेकंड नंबर बनेगा हमारा 25। क्लियर। अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, 41 का square, तो 41 का square होगा 1681 एंड 25 का square होगा 625। अब 625 थ्री Digit number है, हमें ध्यान क्या रखना है, यहाँ पे फोर Digit number होना चाहिए, तो वो हमने कर लिया। अब हम क्या करेंगे, ये तीनों का यानी कि 41, 25 एंड 2 उसका मल्टीप्लाई करेंगे। सो 41 मल्टीप्लाई 25 टू जा होगा 50, 5 वन जा 5, 5 फोर जा 20, सो 20 50 होगा 41 मल्टीप्लाई 50। सो अब इसको हम प्लेस कैसे करेंगे, तो देखो यहाँ पे हमने टू, टू Digit numbers लिए हैं, तो लास्ट टू Digit number हमें यहाँ पे छोड़ देने हैं। ये जीरो आएगा सिक्स के नीचे, देन जीरो के नीचे आएगा फाइव, यहाँ पे वन के नीचे आएगा आपका जीरो एंड ये टू आपका यहाँ, यहाँ पे आएगा। ओके, नाउ इनका हम जस्ट एडिशन करेंगे तो five two six plus zero six, zero plus five five, one plus zero one, eight plus two ten, carry one, six plus one seven and one. So आपका आंसर क्या हो गया, यही हो गया आपका आंसर फोर वन टू फाइव का square. क्लियर? सो फ्रेंड यहाँ पे आप कोई भी नंबर ले लो, आपको जस्ट याद क्या रखना है कि उसको ऐसे पार्टीशन करना है कि आप उसका square आसानी से निकाल सको। सपोज टू Digit number यहाँ पे ऐसा आया कि जिसका square आपको डायरेक्टली नहीं आता है, तो सिंपली आपकी जो टू Digit की ट्रिक है अप्लाई करो एंड उसका square फाइंड कर लो। एंड आपको क्या करना है, मेथड जो ट्रिक है वो यही की यही अप्लाई करनी है। ओके फ्रेंड, सो फ्रेंड यहाँ पे था कि आप कोई भी नंबर ले लो, अब सपोज आपका फाइव Digit number हो तो भी आपको क्या करना है, पहले three digit and two digit में डिवाइड कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उन दोनों का square फाइंड करके सेम मेथड अप्लाई करनी है। सो फ्रेंड्स ट्रिक कैसे लगी comment में ज़रूर बताइएगा।
अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन को दबा दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ share कीजिए एंड VVP Education को सब्सक्राइब करना मत भूलिए एंड उसके पास वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching, bye bye.